राधे राधे गुरु जी।
जी राधे राधे।
पहला धन्यवाद मेरे अधीक्षक महोदय को, जिनके निमित्त हम ये कथा का श्रवण कर पा रहे हैं, और दूसरा आपको, जो हम इतनी पावन कथा सुन पा रहे हैं आपके मुख बिंदु से।
जी।
अ, मेरा प्रश्न ये है कि आपने पहले दिन ये बताया था कि अ, जो भी इंसान कर्म करता है वो उसका भोग भोगना ही पड़ता है उसे।
बिल्कुल।
और एक चीज़ और भागवत में कही गई है जो श्री कृष्ण ने अर्जुन से कही थी कि इस धरती पे होने वाली समस्त घटनाओं का मतलब वो मेरे ही द्वारा की जाती है।
हम्म। हम्म।
तो ये दोनों बातें आपस में प्रतिरूप होती हैं कि एक तरफ कहते हैं कि कर्म अपनी मर्जी से करो, फल मैं दूंगा। दूसरी बात ये कहते हैं कि सब कुछ उन्हीं की इच्छा से होता है। तो ये
भगवान की इच्छा से सब कुछ होता है, पर भगवान ने आपको थोड़ी बुद्धि विवेक दे रखी है। आपको ये पता है कि क्या आपके लिए सही है और क्या आपके लिए गलत है।
जी।
जैसे आपको पता है कि ये दूध है, ये शराब है, आपको पता है कि ये आग है, ये पानी है, तो आपको ये निर्णय खुद से लेना पड़ेगा कि अब जितने लोगों ने यहाँ पे किसी ने गांजा बेचा, किसी ने बलात्कार किया, किसी ने मर्डर किया, तो क्या इन लोगों को पहले पता नहीं था क्या कि ये काम गलत है?
जी। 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 जी।
पता था, पर चूंकि आवेश में, गुस्से में, नशे में कर लिया।
जी पता। जी।
उसी तरह अब जब किया, गुनाह हमने किया तो दंड भी हमें मिलेगा।
जी।
अब हम ये नहीं कहते, कह सकते कि ईश्वर की मर्जी से हुआ। भगवान की मर्जी से संसार चलता है, पर भगवान ने हमें विवेक भी तो दिया है, विचार भी तो दिए हैं, सही गलत का डिसीजन भी तो हम ले सकते हैं ना।
जी। जी।
हमें गाड़ी में यदि एक्सीलेटर है तो ब्रेक भी तो है।
जी।
कहाँ एक्सीलेटर का प्रयोग करना होता है, कहाँ ब्रेक का प्रयोग करना होता है, ये दोनों फंक्शन होते हैं गाड़ियों में।
जी।
इसी प्रकार ईश्वर ने हमें विवेक दे रखा है, विवेक का एक्सीलेटर और संयम का ब्रेक भी दे रखा है।
जी।
कहाँ संयमी बनना है, कहाँ हमें विवेक से आगे बढ़ना है।
जी।
आप बिजनेस में आगे बढ़िए, व्यापार में आगे बढ़िए, नाम कमाइए, बढ़िए आगे। आप क्राइम में आगे क्यों बढ़ रहे हैं? आपको पता है क्राइम गलत है, उसमें आगे क्यों जा रहे हैं? उसमें पीछे रहिए, बिजनेस में आगे रहिए, आप अच्छे काम में आगे रहिए।
जी।
तो ईश्वर जिम्मे, ईश्वर की मर्जी से संसार चलता है, है ना।
जी।
लेकिन ईश्वर ने कुछ जगह पर आपको स्वतंत्र छोड़ा है, जहां कुछ डिसीजन आपके हैं।
जी। गुरुजी एक प्रश्न और है। आपने बताया कि भागवत के अनुसार नारायण सबसे ऊपर हैं, सबसे पहले वही आए।
जी ठीक है
शिव महापुराण में ये उल्लेख किया गया है कि शिव सबसे ऊपर हैं, सबसे पहले वो आदि अनंत वही हैं।
जी,
और दुर्गा सप्तशती अगर मैं पढ़ता हूँ तो उसमें ये कहा गया है कि शक्ति सबसे ऊपर है।
ठीक है, सब सही है, सब सही है।
तो ये सबसे ऊपर है कौन?
देखो ऐसा है, आपके घर में कितनी स्त्रियां हैं? अर्थात माँ, आपकी शादी हो गई, पत्नी आपकी माँ, आपकी भाभी है, कितनी स्त्रियां हैं टोटल आपके घर में?
जी। जी। दो बहनें हैं मेरी, माता हैं, भाभी हैं, पत्नी हैं।
हम्म, तो फिर क्या होता है ना, घर में क्या होता है कि स्त्रियां बोलती हैं कि आज भोजन तुम बना लो। कभी नहीं भोजन घर का काम जेठानी ने कर लिया, कभी घर का वही काम देवरानी ने कर लिया, कभी घर का वही काम आपकी माँ ने कर लिया, कभी घर का वही काम आपकी बहनों ने कर लिया। काम तो वही है, पर कभी उन्होंने किया, कभी उन्होंने किया।
जी।
उसी तरह सृष्टि उत्पन्न करना, पालन करना, संहार करना, तीन ही काम है।
जी।
तो कभी क्रम भगवान नारायण से, भगवान नारायण बोलते इस बार मैं कर लेता हूँ, तो ब्रह्मा जी को उत्पन्न कर लिया। कभी शिव जी को भगवान ने बोला इस बार आप कर लो।
जी।
तो कभी काम वही काम भगवान नारायण ने किया, कभी वही काम शिव जी ने किया, शिव जी से सृष्टि उत्पन्न हो गई। कभी देवी जी से सृष्टि उत्पन्न होने की बात विष्णु पुराण पढ़ोगे विष्णु जी से, गणेश पुराण पढ़ोगे गणेश जी से सृष्टि का क्रम दिखेगा। तो काम वही है, पर चूंकि सदस्य बहुत हैं, कभी तुम कर लो, कभी हम कर लें, कभी ये कर लें। अब ये कौन सामान्य हरि हरि और ना भेदा। शक्ति कौन है? शक्ति है साक्षात लक्ष्मी, और लक्ष्मी भगवान नारायण का अंग है।
जी।
लक्ष्मी और नारायण ये दो तत्व नहीं है, जैसे राधा कृष्ण दो नहीं है, सीताराम दो नहीं, गिरा अर्थ जल बीच सम कहियत भिन्न न भिन्न, ये अलग नहीं है।
जी। जी।
तो शक्ति और नारायण अलग नहीं है, शक्ति और शिव भी अलग नहीं है।
जी।
तो मूल में तो एक ही तत्व है नारायण। नारायण से ब्रह्मा विष्णु प्रकट हुए, पर काम कभी तुमने कर लिया, कभी उनने कर लिया। कल्प कल्प का भेद है। कल्प किसी कल्प में इन्होंने सृष्टि की, किसी कल्प में उन्होंने सृष्टि की। एक हजार चतुर्युग का एक कल्प होता है। एक कल्प में चौदह मनवंतर होते हैं, एक मनवंतर तिहत्तर चतुर्युग का होता है। तो ऐसी सृष्टि का क्रम है, तो चलता है ये क्रम।
तो
कभी मनवंतर कल्प कल्प की कथाएं हैं।
अगर सभी धर्म ग्रंथ सही हैं तो मैं अगर अपने लिए पूछूं कि सबसे शुरुआत में देव कौन थे, कौन भगवान थे, क्योंकि मैं शिव आराध्य हूँ।
हाँ, अंतिम प्रमाण फिर ठीक है, फिर अंतिम प्रमाण देखा जाएगा।
जी।
पुराण कितने हैं?
अठारह पुराण,
अठारह। अठारह पुराणों में अंतिम पुराण कौन सा है?
श्रीमद् भागवत।
हाँ, तो भागवत अंतिम पुराण है। भागवत लिखने के बाद व्यास जी ने कुछ नहीं लिखा, तो अंतिम पुराण भागवत जी हैं। फिर उसमें जो लिखा है वो अंतिम सत्य माना जाएगा।
जी गुरु जी, धन्यवाद।
और उसमें लिखा है कि भगवान नारायण से ब्रह्मा, ब्रह्मा जी से शिव, ये सृष्टि क्रम, सृष्टि क्रम चला।
राधे राधे गुरु जी।
जी।